हांची वेलकम कर देया थो अड़ा सारे यांदा थो अड़े अपने चैनल स्टडी एंड केरियर दे उते सो एक्जाम नेड़े आ गया होना आपा ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करया करना ठीक है जी सो वाद तो वाद वीडियो तो आड़े तक आउन गी हैं किसे भी टाइम वीडियो आ सकती है सो शुरू करते हैं आप अपनी आज दी वीडियो पर चैनल नो सब्सक्राइब करके बेल आइकन नो ज़रूर दा बलबो जड़े बच्चे नमे आएने चैनल दे उते सो नमबर एक दे उते को अच्चनिया जी 302 नमबर को अच्चना RDS दा डाइगनॉसिस हुंदा है ता ओप्शन आने तो आड़े को ले एक्सरे बलड गैस माप टैकी पीन उपरोकत सारे सो इन दे विच्चो जेड़ा तो अड़ा राइट आंसर है ओ हैगा वाजी राइट आंसर ओप्शन नमबर डी ठीक है उपरोकत सारे ठीक है एक्सरे बलड गैस माप अते टैकी पीनिया आड़ी एस दा ये सारे ही डागनॉसिस हुन देने ठीक है नेक्स्ट आप देख देया अगला क्वाच्चन छे साल तो कट दे बच्चेयां विच्च ए एस ओएम दा सब तो वद कार्ण है ता ओप्शन आने तो आड़े को ले स्टैफी लॉकॉस्कस दी स्ट्रैप्टोकॉकस थोड़ी जी प्रनांसियेशन चो हुआ सी एच इन्फ्लूएंजा आते डी एसपर गिल्स ठीक है त्या आना तुसी खोद रीड कर ले हो ते इस क्वेस्चन दा जेड़ा राइट आंसर या तो आड़ा ओ हो जूगा जी स्टैफ इन्फ्लूएंजा ते एक गाल हो रहा जे वीडियो दी स्पीड ज्यादा लाग दी हुंदिया ना वीडियो नू पाउज करके तुसी आंसर ने जड़ी ओ रीड त्या आना कर लेया करो ठीक है तो नेक्स्ट आपा देख दें आगले क्वास्चन हाँ जी शीशू विच्च सब तो वद होन वाड़ा हेठले सात अंतर दी लाग है ता ओप्शन है ए नियुमोनिया भी ब्रोक्योलाइटिस सी दमा आते डी पुराणी ब्रोकाइटिस ठीक है सो एस क्वास्चन दा जेड़ा तो आड़ा राइट आंसर होगा ओ हैगा जी ओप्शन नंबर भी ठीका नेक्स्ट आपा देख दें हां 305 नंबर क्वास्चन केस उमर वर्ग विच्च ब्रोक्योलाइटिस सब तो वद पाया जानदा है ता ओप्शन आटवाड डिको ए एक तो पंदरा साल ता इस क्वास्चन दा जेड़ा तो आड़ा राइट आंसर होगा ओप्शन नंबर भी ठीका एक तो छे मीन ने देवेच्चे है जेड़ा हाँ ब्रोक्योलाइटिस से जेड़ा कोछ भी आहे ज्यादा पाया जानदा वाट ठीका नेक्स्ट केड़ी बमारी दो साल दी उमर तो बाद बहुत काट पाई जान दिया ता ओप्शन ने ए नियूमोनिया नियूमोनिया भी दमा सी हुई या ब्रोक्योलाइटिस ते डी ब्रोकाईटिस सो केड़ी बमारी जेड़ी दो साल दी उमर तो बाद बहुत काट पाई जान दिया त C, ठीक है जी, next, हाँ जी, दा सब तो बाद कार्ण है, इस पैलेंग जे देख लो, मैं तो प्रनांसियेशन सही नहीं हूं थी, A, ओप्शन या, एडिनो वाइरस, B, ओप्शन या, RSV वाइरस, C, ओप्शन या, इन्फ्लुएंजा वाइरस, D, ओप्शन या, मैको प्लाज्मा, सो इदा सब तो ज्यादा कार्ण की या, ता राइट आंसरा तो आड़ा जी, ओप्शन नमबर भी, RSV वाइरस, नेक्स्ट आपा देख दिया अगला क्वश्चन, हाँ जी, किन्ना, सिल्वर मेन, रिट्रेक्शन स्कोर चंगा, प्रोग्नॉसिस दासदा है, आप्शन ने, A, 0, B, 4, C, 6, D, 10, ता राइट आंसरा इस, क्वश्चन दा तो आड़ा, आप्शन नमबर A, 0 इस दा राइट आंसर, अगला क्वश्चन, किन्ना, सिल्वर मेन, रिट्रेक्शन स्कोर, बुरा, प्रोग्नॉसिस स्कोर दासदा है, ता, आप्शन ने, 0, 4, 6, 10, ता तो आड़ा, जेड़ा, राइट आंसर रेया, ता राइट आंसर रेया, आप्शन नमबर D, यानिके, 10, हाँ, जी, नेक्स्ट क्वश्चन है, मा दे दोद विच, प्रोटीन दी, मात्रा हिंदी है, सो माँ दे दुद्विच प्रोटीन दी किन्नी मातरा हुं दिया A. 3.2 ग्राम 100 ml B. 1.2 ग्राम 100 ml C. 2.2 ग्राम 100 ml D. 4.2 ग्राम 100 ml सो माँ दे दुद्विच प्रोटीन दी किन्नी मातरा हुं दिया ता तो आड़ा जेडा राइट आंसर है इसको अश्चन्दाओ हैगा जी option number B 1.2 gram 100 ml Next Grade 3 को portion विच पार हुन्दा है A 50% तो काट B कोज़ा तो 60% C काहट तो 80% D 80 तो 100% So grade 3 को portion विच पार हुन्दा किन्ना हुन्दाओ ता इस दा right answer है तो adoption number B कोज़ा तो 60% Next Riketis दा कार्न है A vitamin D दी का आट B vitamin C दी का आट C vitamin K दी का आट ते D उपरोकत सारे So this question दा right answer के डाया Option number A vitamin D दी का आट नाल Riketis ना दी बमारी हुन्दिया Next दमेदे रोगी दी नर्सिंग देख बाल विच शामल है A Fowler's position B IV fluid C Expectorant D उपरोकत सारे So this question दा जेड़त वाडर Right answer या ओ हैगा उपरोकत सारे Option number D is the right answer वाद दे आट नेक्स्ट कॉस्चन देवाल हाँ जी Respiration विच देख देख दे हाँ की देख देख दे आपा A rate अते rhythm B rhythm अते depth C rate अते depth D उपरोकत सारे So respiration देवाच की देख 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 देए आपा तर तो आद ढ़र Right answer या Option number D is the उपरोकत सारे Next किनने तो काट सरीर देत आप मांते है Hypothermia मन्या जान्दा है Option या A 4 degree Celsius B पाईंति डिग्री Celsius C चति डिग्री Celsius D 33 degree Celsius So इस question दा Right answer ढ़र Option number B, B is the right answer 50 degree Celsius next auxiliary तापमान मापनले थर्मामिटर नू किन्य देर तक रख दे हां हाँ जी थर्मामिटर नू किन्य देर तक रख रखे जान्दा सही तापमान मापनले A, एक तो तिन मिनेट B, तिन तो पांज मिनेट C, पांच तो साथ मिनेट या D, उपरोकत सारे तो एस को अच्चन दा जी डा राइट आंसर रहा है तो अड़ा B, तिन तो पांज मिनेट तक थर्मामिटर नू रखे जान्दा है क्रेक्ट तापमान मापन दे लई next टॉपिड स्पांज दा परियोग हुंदा है option ने ताप करम कट करन ले, वे चैन नी कट करन ले नीद ले आ ले या उपरोकत सारे तो एस कोष्चन दा तो अड़ा right answer रहा जी option नुबर डी उपरोकत सारे तापमान करन ले वे चैन नी कट करन ले या ते नीद ले आ ले यना तिन नही दे तॉपिड स्पज दा प्रियोग हुन्दा है नेक्स्ट कुछनिया दमे वाड़े बच्चे विच्च सही साल एंड़ी आदत नहीं है A थौरोसिस ब्रीथिंग B साइड एक्सपेंशन ब्रीथिंग C फौरवर्ड बेंडिंग D एल्बो एच एचिंग 318 दा ओप्षिन नमबर A इस दा राइट आंसर तो आड़ा हो जूगा नेक्स्ट हाँ जी 319 नमबर कुछनिया ब्रॉंचियो लेटिस दी नर्सिंग संबाद बेचे साब तो वाद महत्तपूर्ण है A एंटिबायोटिक B IV फ्ल्यूड C हमडिफाइड ओक्सीजन अते दी नेबुलाइजेशन इदा राइट आंसर तेनसो नी दा ओप्षिन नमबर C ठीक है जी हमडिफाइड ओक्सीजन हाँ जी नेक्स्ट क्वास्चन या पैनियो मोनिया दा कार्ण है A. पैनियो मोकोसस B. क्राइपोटो कोसस C. एस्पाइरेशन अफ फ्ल्यूड D. उपरोकत सारे इदा कार्ण की हुन्दा वा ता राइट आंसर तो अड़ा ओप्षिन नमबर D. उपरोकत सारे नेक्स्ट क्वास्चन नवियात बच्चे दा पार जानमदे पार तो तीन गुणा हुन्दा है ओप्षिन तो अड़ेकोल ने दो साल विच एक साल विच छे मी ने विच या नौ मी ने विच नमे जानमे बच्चे दा पार दुग्णा हो जान्दा किन्ने समेदे विच दुग्णा हो जान्दा था तो अड़ा आइट आंसर हा option number B एक साल दे विच पार आजड़ा हो double हो जानदा है next नवियात बच्चे दा पार जानम दे पार तो चार गुणा होंदा है option ने तो आड़े को 3 साल विच एक साल विच दो साल विच 9 मी ने विच किनने समेदे विच पार एक साल विच नवियात बच्चे दा पार होंदा है option 8 kg, 12 kg, 10 kg या 14 kg तो आड़े एक साल विच दो आजड़े विच दो आजड़े विच दो चार गुणा होंदा है option number C is the right answer 10 kg दे क्रीब पार होंदा जड़ो बच्चा एक साल दा हुंदा वा 10, 11 भी हो सागदा, 9, 9, 10, 11 जानी पार बच्चे दा होंदा है हाँ जी, next impetigo, impetigo है A, mite दा infection, B, herbs simplex दा infection, C, congenial skin disorder, D, bacterial skin disorder so, किया जी है, impetigo so, A question दा जड़े तो आजड़ो राइट आंसर हो हैगा option number D, bacterial skin disorder होंदा है so, A, दे नाल ही आपनी आजड़ी वीडियो आजड़ी स्वाप तूं दिया so, मैल दे, हाँ next video दे, विच होर नमे नमे MCQ लेके कोई भी वीडियो तुसी मेस नहीं करनी, मैं आप दे वलो कोशेश कर रहे हमा भी बद तो वद जड़े MCQ आजड़ी तक लेके आंदे जान तांके त्यारी आजड़ी तो आजड़ी मजबूत हो सके so, वीडियो देख़़ी सारे अंदे बहुत बहुत तांवाद वीडियो वदिया लगी ते लाइक ते शेयर जरूर कर दया करो तांवाद